नमस्कार, मैं हूं Narendra और आपका स्वागत है fearless study mantra YouTube channel पर। तो साथियों, जैसा कि मैंने आपको वादा किया था कम्युनिटी पोस्ट पर कि मैं एक वीडियो लेके आऊँगा रोजाना किसका, स्टैटिक जीके का, उसी क्रम में मैं पहला वीडियो आपको लेके आया हूं और पहला वीडियो ज्योग्राफी से है। ये एक टॉपिक है दर्रा, ठीक है। जो passes होते हैं, माउंटेन पास क्या होते हैं, तो देखो क्या होता है माउंटेन पास की डेफिनेशन बताता हूँ आपको। पर्वतों के आर पार और विस्तृत और प्राकृतिक मार्ग जिससे होकर पर्वतों को पार किया जाता है, पास कहलाता है। बात समझ में आई? पहली बात कि जो प्राकृतिक मार्ग, जैसे मान लो कि ये क्या है, पहाड़ है, इसके बीच में जो रास्ता होता है वो क्या कहलाता है, वो पास कहलाता है, ठीक है। दूसरा देखो डेफिनेशन इसकी और क्या कह सकते हैं अपन, दो पहाड़ों के बीच की जगह जो नीचे की ओर दब गई हो, इस संरचना को, इस ऐसी संरचना ज़्यादातर पर्वतों से नदियों के बहने की वजह से बनती हैं, ठीक है। तो इसको भी पास कहते हैं हम। और लेकिन पास में ये डेफिनेशन तो नहीं पूछेगा आपको, लेकिन पूछता है कि कौन सा पास कहाँ पड़ता है, तो आओ उसी की शुरुआत करते हैं। और इंपॉर्टेंट क्या है, कहाँ से कहाँ जोड़ता है, ये इंपॉर्टेंट होता है। तो आओ देखते हैं। सबसे पहले पास की बात करेंगे हम, जम्मू कश्मीर के पास के कौन कौन से हैं, ठीक है। कौन सा राज्य लिया है हमने, जम्मू कश्मीर। तो जम्मू कश्मीर में पांच तुम्हारे क्या पड़ते हैं, दर्रे पड़ते हैं। मुख्य मुख्य दर्रे लेंगे, दर्रे तो बहुत सारे होते हैं, ठीक है। अब बात समझ में आ गई होगी आपको कि जो पर्वतों के बीच का जो मार्ग होता है, जो आने जाने के लिए रास्ता देता है, वही क्या कहलाता है, दर्रा कहलाता है। देखो पहला पीर पंजाल दर्रा, दूसरा बुर्जिल दर्रा, तीसरा जोजिला दर्रा, तीसरा काराकोरम दर्रा, चौथा और पांचवा बनिहाल दर्रा। तो ये पांच दर्रे हैं कहाँ पर, जम्मू और कश्मीर में। तो देखो जो तुम्हारा बुर्जिल दर्रा है वो कहाँ कहाँ से कहाँ को मिलाता है, श्रीनगर को गिलगित से जोड़ता है। किसको, श्रीनगर को गिलगित से जोड़ता है, ठीक है। दूसरा जोजिला दर्रा, जो इंपॉर्टेंट होगा उसके बारे में बताता चला जाऊंगा मैं। जोजिला दर्रा है श्रीनगर को लेह से जोड़ने का कार्य करता है, ठीक है। जोजिला दर्रा श्रीनगर से लेह को जोड़ने का कार्य करता है। तीसरा काराकोरम दर्रा। अभी काराकोरम दर्रा जम्मू कश्मीर में नहीं है, अभी आपको मालूम है यूनियन टेरिटरी बना दिए गए दो, कौन कौन से, एक तो जम्मू कश्मीर और एक लद्दाख। तो अब ये लद्दाख में पड़ता है, ठीक है। कौन सा, काराकोरम दर्रा। और लास्ट दर्रा है तुम्हारा बेनीहाल दर्रा। जो बेनीहाल दर्रा है श्रीनगर को जम्मू से जोड़ने का कार्य करता है। किसको, श्रीनगर से जम्मू को जोड़ने का कार्य करता है। अब देखो इसमें इंपॉर्टेंट देख लेते हैं, जो जम जुड़ गया। अब देखो इसमें जो बनिहाल दर्रे में ही एक सुरंग पड़ती है, क्या नाम है, जवाहर सुरंग, ठीक है, जवाहर सुरंग। और इसमें एक राजमार्ग पड़ता है N H one, national highway one भी पड़ता है इसी में, कौन सी, उसमें बेनीहाल दर्रे में। लेकिन एक आपसे पूछे भारत का सबसे ऊंचा दर्रा कौन सा है, तो कौन सा दर्रा है, काराकोरम दर्रा सबसे ऊंचा है भारत का। कितनी ऊंचाई है इसकी, 5624 मीटर की ऊंचाई है और ये भारत को चीन से जोड़ता है, ठीक है। तो पूरे के पूरे मैंने पांच के पांचों दर्रे जम्मू कश्मीर के बढ़ा दिए। अब अगला प्रदेश लेते हैं हम, हिमाचल प्रदेश। देखो ये हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश में कौन कौन से दर्रे पड़ते हैं और क्या क्या है। पहला हिमाचल प्रदेश पढ़ते हैं। हिमाचल प्रदेश में सबसे पहला दर्रा हम लेंगे रोहतांग दर्रा। ये कौन सी श्रेणी में पड़ता है? पीर पंजाल श्रेणी में पड़ता है। कौन सी श्रेणी में? पीर पंजाल श्रेणी में। देखो पीर पंजाल श्रेणी में और ये रोहतांग दर्रे में एक अटल सुरंग बनाई गई है, मालूम होगा बहुत फेमस है। अटल सुरंग की लंबाई पूछे तो कितनी है? 9.02 किलोमीटर, बहुत लंबी सुरंग है, ठीक है, 9.02 किलोमीटर है। और ये कब इनॉग्रेट हुई थी? इनॉग्रेशन हुआ था 12 दिसंबर 2020 में, जो मैंने लिख रखा है यहाँ पे। और ये कहाँ से कहाँ तक जोड़ता है? लेह को मनाली से जोड़ने का कार्य करता है, ठीक है, लेह से मनाली को जोड़ता है कौन सा? रोहतांग दर्रा। तो हिमाचल प्रदेश का पहला दर्रा हो गया। दूसरा दर्रा देखते हैं। दूसरा दर्रा ये रहा, सिपकिला दर्रा। जो सिपकिला दर्रा है कौन सी श्रेणी में पड़ता है? जास्कर श्रेणी में पड़ता है। शिमला को तिब्बत से जोड़ता है। जो शिमला है हमारा हिमाचल प्रदेश की राजधानी, राजधानी है, उसको कहाँ से जोड़ता है? तिब्बत से जोड़ता है, ठीक है। और देखो एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ये फैक्ट कई बार पूछा जा चुका है। कौन सा फैक्ट है? सतलुज नदी इसी दर्रे से भारत में प्रवेश करती है। आपको मालूम होना चाहिए सतलुज नदी है वो कहाँ से निकलती है? वो निकलती है कहाँ से? लद्दाख रीजन से। और कहाँ से प्रवेश करती है? सतलुज दर्रे से भारत में प्रवेश कर जाती है। अब देखो कैलाश पर्वत के दक्षिण से निकलती है। कैलाश जो पर्वत है उसके दक्षिण से निकलती है। इसका सतलुज नदी का स्थान है। पुराना नाम क्या है? सुताद्री इसका नाम है। और इसकी लंबाई कितनी है? ये 1450 किलोमीटर बहती है। कितनी? 1450 किलोमीटर की दूरी तय करती है। अगला दर्रा देखते हैं हिमाचल प्रदेश का। देखो अगला दर्रा है हिमाचल प्रदेश का बारालाचा दर्रा, ठीक है। ये कौन सी श्रेणी में पड़ता है? जास्कर श्रेणी में पड़ता है। हिमाचल के मंडी को एक, अब अब आपको बात पूछे कि हिमाचल प्रदेश की राजधानी क्या है, वो तो शिमला है, लेकिन हिमाचल प्रदेश की दूसरी राजधानी क्या है? मंडी। तो मंडी को लद्दाख की राजधानी जो लेह है, ठीक है, राजधानी को ल्हासा, लेह नहीं ल्हासा, कौन सी राजधानी है? ल्हासा को जोड़ता है, ठीक है। ये लेह नहीं होगा, यहाँ पे क्या होगा? हिमाचल के मंडी को लद्दाख की राजधानी ल्हासा से ये जोड़ने का कार्य करता है। कौन सा? बारालाचा दर्रा। अब आ जाओ सिक्किम वाले दर्रे पे। सिक्किम वाले ये दर्रे हैं। सिक्किम में देखते हैं जो सिक्किम में कौन कौन से पड़ते हैं। जेलेपला, जो जेलेपला दर्रा है भारत को भूटान से जोड़ने का कार्य करता है और ये प्राकृतिक मार्ग देता है, ठीक है, भारत को भूटान से जोड़ता है। तिस्ता नदी इसी दर्रे से भारत में प्रवेश करती है, ये इंपॉर्टेंट है। जो तिस्ता नदी है जिसे बंगाल की जीवन रेखा भी कहा जाता है, किसको? तिस्ता नदी को यहीं से प्रवेश करती है, इसी दर्रे से, जेलेपला दर्रे से। कितने किलोमीटर बहती है नदी ये? 309 किलोमीटर बहती है। और देखो ये कहाँ से निकलती है? तसो लामो लेक से निकलती है। कौन सी नदी? ये तुम्हारी तिस्ता नदी, ठीक है। तिस्ता नदी कहाँ से निकलती है? तसो लामोह लेक से निकलती है और ये भारत में 309 किलोमीटर की लंबाई तक बहती है और बंगाल की इसको जीवन रेखा कहा जाता है, ठीक है। अगला दर्रा देखो, सिक्किम का अगला दर्रा है नाथुला दर्रा। कौन सा दर्रा? नाथुला दर्रा। नाथुला दर्रा क्या करता है? भारत को चीन से जोड़ने का काम करता है, भारत को चीन से जोड़ता है नाथुला दर्रा। अब आ जाओ उत्तराखंड के दर्रे, जो उत्तराखंड के कौन कौन से passes हैं उसकी बात करते हैं। उत्तराखंड, अब उत्तराखंड राज्य आ गया। उत्तराखंड में एक तो नीति पास है, एक लिपुलेख दर्रा है, एक माना दर्रा है। आप देखो जो माना दर्रा है उसके बारे में एक लाइन बता देता हूँ आपको। जितने भी तीर्थयात्री जाते हैं आपको मालूम है, दर्शन करने जाते हैं, ठीक है, जो हिंदू तीर्थयात्री होते हैं, माना दर्रा से होकर ही तीर्थयात्री मानसरोवर झील के दर्शन के लिए जाते हैं। ये ध्यान रखना, किससे? माना दर्रे से। और देखो एक चीज़ बताऊं आपको मैं, जो लिपुलेख है, लिपुलेख, लिपुलेख और एक काला पानी, कौन सा? काला पानी, और एक है लिम्पियाधुरा, लिम्पिया, लिम्पियाधुरा। ये तीन क्षेत्र जो हैं किसके साथ विवादित हैं? भारत और नेपाल के साथ विवादित हैं। भारत वर्सेस नेपाल के बीच ये विवादित हैं इस समय, ठीक है। तीन क्षेत्र ध्यान रखना। लेकिन ये दर्रा आपको ध्यान रखना है, नीति दर्रा, लिपुलेख दर्रा और माना दर्रा। माना दर्रा से ही हम क्या करते हैं, जो तीर्थयात्री हैं वहाँ से जाते हैं। दिख रहा हो छोटा होगा लेकिन स्पष्ट है, आपको मैं समझा दूंगा, ठीक है। अगला, अगला राज्य आते हैं। अगला राज्य है भारत का अरुणाचल प्रदेश। अब देखो अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश में एक दर्रा पड़ता है बोमडिला दर्रा, जो अरुणाचल को तिब्बत से जोड़ता है। वही तिब्बत की राजधानी क्या है? ल्हासा। ल्हासा को जोड़ता है, अरुणाचल प्रदेश को तिब्बत से जोड़ता है। अगला दर्रा इंपॉर्टेंट है, या यांग याप दर्रा। जो यांग याप दर्रा है वो भारत को चीन से ही जोड़ने का कार्य करता है। लेकिन देखो जो ब्रह्मपुत्र नदी है भारत में प्रवेश करती है इस दर्रे से, इंपॉर्टेंट तो ये वाली चीज़ है। जो ब्रह्मपुत्र नदी है वो कहाँ को, कहाँ से जो करती है प्रवेश, इसी दर्रे से होके भारत में प्रवेश करती है। आपको मालूम है जब ये नदी तुम्हारी तिब्बत से निकलती है इसे क्या कहते हैं, सांगपो बोलते हैं। अब यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश में आ जाती है, अरुणाचल प्रदेश में क्या कहते हैं, दिहांग बोलते हैं। और जब ये तुम्हारा असम में आती है तब इसका नाम होता है ब्रह्मपुत्रा, ठीक है। तो तीन नाम हो गए इसके। यहाँ से क्या होते हैं, सांगपो, दिहांग और ब्रह्मपुत्रा। कितनी लंबाई है इस नदी की, ये अड़तीस सौ अड़तालीस किलोमीटर की दूरी बह के आती है, मतलब इतनी बहती है ये, कितना, अड़तीस सौ अड़तालीस सौ, अड़तीस सौ अड़तालीस किलोमीटर, बहुत लंबी नदी है ये, ठीक है। लेकिन हमारी गंगा नदी की बात करें तो पच्चीस सौ पच्चीस किलोमीटर बहती है वो, ठीक है। ये कहाँ से निकलती है, मानसरोवर तथा राक्षस ताल, इससे ही उद्गम होता है इस नदी का, ठीक है। अगला दर्रा देखते हैं। अगला दर्रा देखो इसी अरुणाचल प्रदेश का दीफू दर्रा। कौन सा दर्रा? दीफू दर्रा। तो ये भारत को म्यांमार से जोड़ने का कार्य करता है। कौन सा दर्रा? दीफू दर्रा। अब देखो ये सारे के दर्रे हो गए, ये प्रमुख प्रमुख दर्रे, लेकिन कुछ और दर्रों की बात करते हैं जो हमारे भारत में ही हैं और एक दूसरे राज्य को जोड़ने का कार्य करते हैं। तो पहला दर्रा दिखाता हूँ आपको मैं, पहला दर्रा है थालघाट, आपने बहुत सुना होगा। ये दर्रा जो दर्रा है कहाँ स्थित है? तो ये महाराष्ट्र में स्थित है, ठीक है, महाराष्ट्र में स्थित है। ये कहाँ, किस श्रेणी में स्थित है? तो पश्चिमी घाट के पर्वतमाला की श्रेणियों में स्थित है। जो पश्चिमी घाट है, ठीक है, अगर मैं ऐसे बनाने की कोशिश करूं तो ये क्या है, यहाँ पर सारा का सारा पश्चिमी घाट फैला पड़ा है, तो पश्चिमी घाट में है। अगर मैं कहूँ पश्चिमी घाट की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो ध्यान रखना अन्नामुदई सबसे ऊंची चोटी है। ये मुंबई को नासिक से जोड़ने का काम करता है, ये ध्यान रखना, सिर्फ मुंबई को नासिक से जोड़ता है ये दर्रा। कौन सा दर्रा? थाल घाट दर्रा, महाराष्ट्र में पाया जाता है, पश्चिमी घाट की पहाड़ियों में है, ठीक है। और सबसे ऊंची अगर चोटी की बात करें तो अन्नामुदई। अगला आ जाओ, दूसरा दर्रा यहीं की बात करते हैं। अगला दर्रा है भोर घाट, ठीक है। भोर घाट दर्रा भी कहाँ पर है? महाराष्ट्र में है। ये भी तुम्हारा पश्चिमी घाट की श्रेणियों में पड़ता है। मुंबई को पुणे से जोड़ने का कार्य करता है। ये कहाँ से जोड़ता है? मुंबई को पुणे से जोड़ता है। आप एक बार इसके नोट्स बना लेना, चाहो तो मैं इसके नोट्स प्रोवाइड भी करा दूंगा आपको, ठीक है। अगला दर्रा देखो, अगला दर्रा है पालघाट दर्रा। जो पालघाट दर्रा है वो कहाँ पाया जाता है? केरल में पाया जाता है। नीलगिरी की पहाड़ियों में स्थित है ये दर्रा। किसकी पहाड़ियों में? नीलगिरी। इस दर्रे का दूसरा नाम क्या है? इसको पलाक्काड दर्रा भी कहा जाता है, ठीक है। ये कहाँ को किसको कहाँ से जोड़ता है? ये तमिलनाडु में कोयम्बटूर को केरल के पलाक्काड को जोड़ता है ये, ठीक है। ये तमिलनाडु, देखो ये जो तो नीलगिरी की पहाड़ियाँ कहाँ कहाँ पड़ती हैं? नीलगिरी की पहाड़ियाँ किस में फैली हुई हैं? तमिलनाडु में फैली हुई हैं, कर्नाटक में फैली हुई हैं और केरल में फैली हुई हैं। और अगर पूछे नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो ध्यान रखना नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी है दोदा बेटा। लंबाई कितनी है? छब्बीस सौ सैंतीस किलोमीटर। लेकिन पूछे पश्चिमी घाट की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो अन्नामुदई। और पूछे पूर्वी घाट की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, महेंद्रगिरी, ठीक है। तो ये ध्यान रखना अलग अलग चोटियों के बारे में। अगला दर्रा देखते हैं हम, और I think ये लास्ट दर्रा है हमारे आज का, ये तुजू दर्रा। तो ये मणिपुर में पड़ता है और मणिपुर को म्यांमार से जोड़ने का कार्य करता है। तो साथियों छोटा सा वीडियो था, इतना ही छोटा शॉर्ट वीडियो डाला करूंगा मैं, और आपको ये वीडियो आखिर तक देखना है जिससे आपको इसका फ़ायदा मिले। आप थोड़ा सा वीडियो देखोगे और छोड़ दोगे तो इसका कोई फ़ायदा मिलने वाला नहीं है। आप प्रॉपर नोट्स बनाओ और सारा रोज़ाना मैं सात बजे इसी प्रकार से क्लास लाऊंगा। इसकी अगली क्लास नेक्स्ट डे सात बजे आपको मिल जाएगी। आपको वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो अच्छा लगता है साथियों तो वीडियो को लाइक करा करो और दोस्तों तक इस वीडियो को शेयर करा करो, और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी अवश्य कर लो। धन्यवाद साथियों।